Hello students, welcome to Mehta Digital Classes. I hope you all are fit and fine. So students, हम आज हिंदी सब्जेक्ट में वचन पढ़ेंगे। वचन इंग्लिश में स्टूडेंट्स इन्हें नंबर कहते हैं, एक या अनेक। वचन का मतलब क्या होता है? एक या अनेक। स्टूडेंट, संसार में वस्तुएँ संख्या में या तो एक होती है या अनेक। उनके इस एक या अनेक होने को वचन कहते हैं। देखिए, अब वचन की हम परिभाषा पढ़ते हैं। तो देखिए, वचन ये क्या स्टूडेंट? वचन शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। स्टूडेंट्स, वचन शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध हो उसे क्या कहेंगे हम? वचन कहेंगे। जैसे लड़का दौड़ रहा है, लड़का दौड़ रहा है और लड़के दौड़ रहे हैं। हमें इनसे जैसे लड़का दौड़ रहा है तो लड़का, हमें एक वचन का बोध हो रहा है। लड़के यानी एक से ज़्यादा, तो हमें इसमें बहुवचन का बोध हो रहा है। खिलाड़ी खेल रहा है, खिलाड़ी खेल रहे हैं, रहे हैं तो हमें इसमें बहुवचन का बोध हो रहा है। लड़का तथा बालिका शब्द एक वचन को प्रकट कर रहे हैं। लड़का बालिका ये जो शब्द है ये किसका बोध हो रहा है, हमें किसको प्रकट कर रहे हैं ये? एक वचन को। जबकि लड़के और बालिकाएं शब्द एक से अधिक अर्थात बहुवचन को प्रकट कर रहे हैं। देखिए वचन के भेद। अब हम पढ़ेंगे वचन के भेद। तो देखिए, हिंदी में वचन दो प्रकार के होते हैं। हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। कौन कौन से? एक वचन और बहुवचन। वचन के कितने भेद होते हैं स्टूडेंट्स? दो। हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक वचन और बहुवचन। अब देखिए एक वचन की परिभाषा पढ़ते हैं हम। एक वचन शब्द के जिस रूप से एक व्यक्ति अथवा एक वस्तु का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। शब्द के जिस रूप से एक व्यक्ति अथवा एक वस्तु का बोध हो उसे हम क्या कहेंगे? एक वचन। जैसे बालिका, लड़का, गाय। बहुवचन। अब हम पढ़ेंगे बहुवचन। बहुवचन शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो उसे हम क्या कहेंगे? बहुवचन कहेंगे। क्या कहेंगे स्टूडेंट? बहुवचन। यानी एक से अधिक होने का बोध हो उसे हम क्या कहेंगे? बहुवचन। तो देखिए, बालिकाएं, लड़के, गायें, ये सब क्या है? इन शब्दों से हमें किसका बोध हो रहा है? बहुवचन का, एक से अधिक का बोध हो रहा है। अब देखिए, एक वचन शब्दों को हम बहुवचन में बदलेंगे। जैसे देखिए, सड़क, सड़क क्या कैसा शब्द है? एक वचन, तो बहुवचन क्या होगा इसका? सड़कें। गाय, गाय। जाति, जातियाँ। आँख, आँखें। बेटा, बेटे। कपड़ा, कपड़े। बात, बातें। तो स्टूडेंट्स, आज हमने वचन के बारे में पढ़ा। आपको अपनी हिंदी की नोटबुक में इनको क्या करना है? राइट करना है और आपको लर्न भी करना है। Thank you students.